Welcome to my channel friends, और आज मैं आपके लिए एक बहुत अलग किस्म का Amplifier लाया हूँ। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको दिख रही होगी कि यहाँ पर एक बड़ा सा इंडक्टर लगा हुआ है, तो आप गेस कीजिए कि ये क्या चीज़ हो सकती है। और ये पहली हीट सिंक मैं हटाता हूँ। यहाँ पर आपको चार बड़े बड़े ट्रांजिस्टर या मॉसफेट या डायोड कुछ भी कहिए दिख रहे हैं, तो आपने गेस कर लिया होगा। और ये भी हीट सिंक में हटाता हूँ तो यहाँ पर आपको TPA3116 की दो ICs दिख रही हैं, तो आपने करेक्टली गेस कर लिया है। ये एक ऐसा Amplifier है जो कि 12 वोल्ट से ऑपरेट होता है और 100 प्लस 100 वाट की आउटपुट आपको देता है। इसके अलावा इसका Amplifier सेक्शन कॉन्फ़िगरेबल है, यानी कि आप इसको 2.0, 2.1 और ओनली फॉर सबवूफर भी यूज़ कर सकते हैं। ये बोर्ड इंक ओशन ने बनाया है और ये उनकी वेबसाइट पर Amplifier सेक्शन में अवेलेबल है। इसकी प्राइस क्या है, यहाँ पर मैं स्क्रीनशॉट दे रहा हूँ, यहाँ से आप देख सकते हैं। और अगर आपको इसको ख़रीदना है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, आप वहाँ से क्लिक कर कर इसे ख़रीद भी सकते हैं। इससे पहले हम इस बोर्ड के बारे में आगे चलें, मैं आपको बता दूं कि इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी। फॉर एग्जांपल अगर हम इस बोर्ड को लेते हैं तो ये भी 2.1 का एक बोर्ड है जो कि 24 वोल्ट की सप्लाई पर चलता है। आप जानते हैं कि Amplifier से अगर हम ज़्यादा पावर लेना चाहें तो दो ही तरीके हैं, या तो Amplifier की पावर सप्लाई बढ़ाई जाए या तो Amplifier का आउटपुट लोड यानी कि जो हम स्पीकर यूज़ करते हैं वो कम ओम का यूज़ किया जाए। लेकिन यहाँ पर दोनों में लिमिटेशन है। आप जानते हैं कि स्पीकर बहुत कम इम्पीडेंस यानी कि बहुत कम ओम के मार्केट में अवेलेबल नहीं होते हैं, और अगर आप किसी पर्टिकुलर Amplifier पर बहुत कम ओम का इम्पीडेंस देंगे तो वो उसे सपोर्ट नहीं करेगा क्योंकि बहुत ज़्यादा करंट ड्रा करेगा वो। और इसीलिए जब भी हमें किसी Amplifier से ज़्यादा पावर लेनी होती है तो हम उसकी पावर सप्लाई को इंक्रीज़ कर देते हैं। जैसे कि ये Amplifier है, ये अपनी फुल पावर तभी देगा जब आप इसे 24 वोल्ट 10 एम्पियर देंगे। अगर आप इसे 12 वोल्ट देते हैं तो ये बहुत कम पावर देगा। कोई भी नॉर्मल Amplifier जो हमारे ओल्ड जनरेशन के आते थे जैसे 44-40 के, तो वो 12 वोल्ट की सप्लाई पर चलते हैं, लेकिन मैक्सिमम 19 या 20 वाट की आउटपुट ही वो दे सकते हैं। लेकिन कभी-कभी कंडीशंस ऐसी आती हैं कि हमारे पास सिर्फ 12 वोल्ट की पावर सप्लाई होती है। वो कंडीशन आ सकती है आपके पास कार में, या आप अगर आउटडोर में यूज़ करना चाहें स्पीकर जहां पर आपको main electricity power supply available नहीं है, उस कंडीशन में 12 वोल्ट की बैटरी का यूज़ करके आप जो भी Amplifier चलाते हैं उस Amplifier से 19-20 वाट तक की आउटपुट आपको मैक्सिमम मिलती है। तो यहीं पर लिमिटेशन आ जाती है कि अब हम क्या करें। पहले के वीडियोस में मैं बता चुका हूं कि अगर आपके पास इस तरीके का Amplifier है और उसको आप 12 वोल्ट की बैटरी से चलाते हैं तो मार्केट में वोल्टेज बूस्टर्स अवेलेबल हैं। आप 12 वोल्ट को 24 वोल्ट, 36 वोल्ट जितना भी आपकी रिक्वायरमेंट है बूस्ट कर सकते हैं और इस Amplifier को चला सकते हैं। लेकिन ये भी एक थोड़ा सा मुश्किल काम हो जाता है, सारे लोग इन चीज़ों को नहीं समझ पाते हैं और अप्रोप्रिएट बूस्टर सप्लाई भी हमें मार्केट में नहीं मिलती है। और इन्हीं सारी चीज़ों का सोल्यूशन करने के लिए इस बोर्ड को लाया गया है। तो जैसा कि आप इस बोर्ड को देख रहे हैं, इसमें क्या किया गया है कि पावर सप्लाई का जो बूस्टर सेक्शन होता है और Amplifier दोनों चीज़ों को एक ही बोर्ड में इंटीग्रेट कर दिया गया है। वैसे तो मार्केट में आजकल कुछ बोर्ड्स ऐसे आ गए हैं जिसमें amplifier board पर ही बूस्टर सप्लाई को इंटीग्रेट किया गया है। कुछ इस टाइप के बोर्ड्स मार्केट में अवेलेबल हैं, लेकिन उनके साथ प्रॉब्लम क्या है आप देख रहे हैं, उनका जो power supply सेक्शन है उसमें बहुत ही छोटे इंडक्टर और बहुत ही छोटे ट्रांजिस्टर्स का यूज़ किया गया है। और आप जानते हैं कि आईसीज काफ़ी पावरफुल होती हैं। अगर हम एक IC की बात करें तो 200 वाट की है, यहाँ पे टू IC लगी है, 200 वाट की टोटल आपको पावर मिलने वाली है। और अगर हम सारे लॉसेस वगैरह की भी बात करें तो इस Amplifier को कम्प्लीटली चलने के लिए 240 वाट की power supply चाहिए। 240 वाट का मतलब है कि 24 वोल्ट पर 10 एम्पियर की power supply इसको चाहिए। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, ये सारे बोर्ड जो मार्केट में आ रहे हैं उसकी power supply मुझे ऐसा नहीं लगती कहीं से भी कि वो 24 वोल्ट पर 10 एम्पियर की power supply दे पाएगी। आप जानते हैं कि 24 वोल्ट पर 10 एम्पियर की power supply देने के लिए, यानी 240 वाट देने के लिए, जो हमारी बैटरी है वहाँ से आपको 20 एम्पियर की सप्लाई लेनी पड़ेगी। लेकिन यहाँ पर अगर हम 10% भी कन्वर्जन लॉस को अपने कैलकुलेशन में लें तो लगभग 250 वाट 260 वाट की पावर ये ड्रा करेगा फुल पावर पर। इसका मतलब कि आपका 20 से लेके 25 एम्पियर तक की करंट ये बैटरी से ड्रा करेगा। आप जानते हैं कि 25 एम्पियर करंट कितनी ज़्यादा होती है और इतने छोटे सर्किट या इसमें जो भी कंपोनेंट लगे हुए हैं वो 25 एम्पियर तो कहीं से भी नहीं झेल सकते हैं। और यही वजह थी कि मैंने कभी उन बोर्ड का रिव्यू नहीं किया। वैसे इन बोर्ड्स को मैंने मंगवाया है और इसके बारे में भी मैं आपको बता दूंगा। ये तो 100% है कि आप जैसे ही वॉल्यूम को इस बोर्ड में अप करेंगे तो वोल्टेज ड्रॉप हो जाएगी और ले दे के वही आउटपुट मिलेगी जो आपको 12 वोल्ट से मिलती है। इसी का सॉल्यूशन करने के लिए इस बोर्ड को बनाया गया है। इस बोर्ड का power supply सेक्शन बहुत ही स्ट्रांग बनाया गया है। 70 वोल्ट 80 एम्पियर का मॉसफेट इसमें यूज़ किया गया है और 20 एम्पियर का रेक्टिफायर डायोड भी यूज़ किया गया है। और कॉइल भी आप देख सकते हैं, high frequency coil in comparison to that boards कितना बड़ा है। जहां से power supply हमें ड्रॉ करनी है, यहाँ पर एक बहुत तगड़ा फ्यूज़ भी लगाया गया है, 20 एम्पियर का फ्यूज़ है। तो कुल मिला के इस बोर्ड को कुछ इस तरीके से बनाया गया है कि ये एक्चुअल 200 वाट आरएमएस की आउटपुट दे सके। और इसी बीच में जो न्यू व्यूवर्स हैं उनसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। किसी भी यूट्यूबर के लिए सब्सक्राइबर का काउंट बहुत मायने रखता है। इस बोर्ड का Demo और साउंड टेस्ट वगैरह तो हम लेंगे ही, लेकिन इस बोर्ड की डिटेल मैं आपको बता देता हूँ पहले। देखिए यहाँ से इसमें power supply आएगी और ये कनेक्टर भी काफ़ी हैवी बनाए गए हैं क्योंकि पीक कंडीशन में 20 एम्पियर तक की करंट इनको ड्रा करना है। तो यहाँ से आपकी पॉजिटिव सप्लाई जाएगी, यहाँ से निगेटिव सप्लाई जाएगी। और स्विच 20 एम्पियर का लगाना बहुत ही मुश्किल है, इसलिए इसमें ऑन ऑफ स्विच के तौर पर एक मॉसफेट का यूज़ किया गया है जिसकी रेटिंग 80 एम्पियर्स है।
इस मॉसफेट को ऑन करने के लिए बीच में ये कनेक्शन स्विच का दिया गया है। यहाँ पर आप कोई भी जनरल पर्पस स्विच एक दो एम्पियर का यूज़ कर सकते हैं। इसलिए अगर आप इस बोर्ड को अपने कार में यूज़ करते हैं बैटरी के साथ तो ऑफ कंडीशन में रखेंगे तो कोई भी करंट ये ड्रॉ नहीं करेगा। या आउटडोर Amplifier अगर आप बनाना चाहते हैं तो उसकी बैटरी बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं होगी। उसके बाद ये वोल्टेज हमारी जाती है 20 एम्पियर के फ्यूज़ में। डीसी बूस्टर में एक बूस्टर IC है जो कि इन दो ट्रांजिस्टर को ड्राइव करती है और ये बूस्टर सर्किट मार्केट में जो बूस्टर सर्किट मिलते हैं उनसे काफ़ी अच्छा बनाया गया है। डिज़ाइनिंग लेवल पर काफ़ी मेहनत की गई है, किसी भी चीज़ में कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया गया है। ये IC जो भी हाई फ्रीक्वेंसी एसी देगी उसे ये दोनों ट्रांजिस्टर ड्राइव होंगे और ये दोनों ट्रांजिस्टर इन दोनों मॉसफेट को ड्राइव करेंगे। ये मॉसफेट जो है इस कॉइल को ड्राइव करेगी हाई फ्रीक्वेंसी पर और इसकी सेकेंडरी में जो है हाई वोल्टेज जनरेट हो जाएगी। अब यहाँ पर हमारी 12 वोल्ट डीसी जो है 24 वोल्ट एसी में कन्वर्ट हो जाएगी। उस एसी को इन डायोड के थ्रू हम डीसी में कन्वर्ट कर लेंगे और यहाँ पर एक कैपेसिटर लगाकर उसे प्योर डीसी में हम कन्वर्ट कर लेंगे। यहाँ पर एक 7805 भी लगाया गया है, जिससे कि अगर आप ब्लूटूथ वगैरह या MP3 प्लेयर चलाना चाहें इस बोर्ड से तो यहाँ से डायरेक्टली आप सप्लाई ले सकते हैं। तो ये तो हो गया इसका बूस्टर सेक्शन। अब ये है इसका Amplifier सेक्शन। इस Amplifier सेक्शन को आप कई सारे फॉर्म में यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि 2.0 यानी कि 2.0 यूज़ करेंगे तो एक लेफ्ट और एक राइट चैनल फुल रेंज में आप यूज कर सकते हैं। दूसरा है 2.1 कॉन्फ़िगरेशन में भी आप इसे यूज कर सकते हैं, यानी कि एक वूफर और दो लेफ्ट और राइट चैनल्स। अब ये करना किस तरीके से, देखिए यहाँ पर सारी डिटेल लिखी हुई है। यहाँ पर jumper one, jumper two, jumper three, jumper four है। इन सारे जंपर्स को आपको ज्वाइंट कर देना है। एक्चुअली जब ये बोर्ड आपके पास आएगा तो 2.0 की कॉन्फ़िगरेशन में आएगा। अगर आप उस कॉन्फ़िगरेशन में यूज़ करना चाहते हैं तो कुछ भी चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा प्री एम्प सेक्शन में आप देख रहे हैं यहाँ पर कुछ जंपर्स दिए हुए हैं जिनका नाम वन टू थ्री है। ध्यान से देखेंगे तो जंपर टू को अगर आपने जंपर वन से ज्वाइन कर दिया तो ये आपका 2.0 कॉन्फ़िगरेशन में आ जाएगा, ये फ्रंट राइट बन जाएगा आपका एक। उसके बाद आप इस जंपर को वन और टू को ज्वाइन कर देंगे तो ये फ्रंट लेफ्ट बन जाएगा 2.0 का। और अगर आपको 2.1 का कॉन्फ़िगरेशन चाहिए तो 2 और 3 को ज्वाइन करना है यहाँ पर, यहाँ भी 2 और 3 को ज्वाइन करना है और यहाँ भी 2 और 3 को ज्वाइन करना है। ये सारी डिटेल्स इस बोर्ड के साथ आपको मिल जाएगी। प्रीएम्प सेक्शन के लिए यहाँ पर एक वॉल्यूम, यहाँ पर ट्रिबल और यहाँ पर बेस दिया हुआ है, यहाँ से आप इनपुट दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरीके से इस बोर्ड का यूज़ करके आप अपने कार में दो सबवूफर लगा सकते हैं या 2.1 लगा सकते हैं या 2.0 लगा सकते हैं और आपको एक सेपरेट महंगा car amplifier खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप जानते हैं कि सस्ते से सस्ता car amplifier भी जो बिल्कुल लोकल टाइप का होता है 3000 से कम में नहीं आता है। उसके अलावा अगर आप आउटडोर स्पीकर बनाना चाहें तब भी इस बोर्ड का यूज़ कर सकते हैं। इस बोर्ड के साथ एक आउटडोर स्पीकर बनाकर उसमें कराओके वगैरह का बोर्ड लगाकर और 12 वोल्ट की बैटरी लगाकर आप एक अच्छा आउटडोर स्पीकर कराओके फैसिलिटी के साथ बना सकते हैं।
लेकिन इस बोर्ड को यूज़ करने के लिए कुछ सावधानियाँ भी बहुत ज़रूरी है। सबसे ज़्यादा सावधानी आपको इसकी power supply में रखनी है, क्योंकि बहुत ज़्यादा करंट यहाँ पर चल रही है, बहुत ज़्यादा करंट ड्रा हो रही है। तो फ्रेंड्स, आपको करना क्या है, जो भी आप वायर्स यहाँ से बैटरी के लिए यूज़ कर रहे हैं, मेरा रिकमेंडेशन ये है कि वो वायर आप छोटा से छोटा यूज़ कीजिए। अगर आप पोर्टेबल सिस्टम बना रहे हैं तो उसमें तो आप वायर की लेंथ काफ़ी कम रख सकते हैं। किसी भी कंडीशन में 1.5 स्क्वायर एमएम से कम का वायर तो आपको यूज़ करना ही नहीं है। लेकिन अगर आप इसे कार में यूज़ कर रहे हैं जहाँ पर आपके बोर्ड और बैटरी की डिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा है, तो वहाँ पर आपको और ज़्यादा थिक वायर का यूज़ करना चाहिए। 2.5 mm स्क्वायर मिनिमम मेरी रिकमेंडेशन है, आप उससे ज़्यादा का भी वायर यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप पतला वायर यूज़ करेंगे और 12 वोल्ट की power supply यहाँ पर आ रही है तो वोल्टेज बहुत ज़्यादा ड्रॉप होगी और सेफ्टी का कंसर्न भी हो जाएगा। कहीं ज़्यादा करंट आने से ये वायर बर्न हो गए तो बहुत डेंजरस कंडीशन हो सकती है। फ्यूज़ तो यहाँ पर इनबिल्ट एक दिया गया है, फ्यूज़ अगर आप चाहें तो एक्सटर्नल भी यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर मैं बता दूँ, इस सेक्शन पर आपको हीट सिंक नहीं मिलेगी, लेकिन ये इस तरीके से डिज़ाइन किया गया है कि कोई भी जनरल पर्पज़ इतनी बड़ी हीट सिंक यहाँ पर आप लगा सकते हैं। वैसे इसका ये सेक्शन हीट होने वाला नहीं है, अभी हम टेस्ट करके देखेंगे, लेकिन यहाँ पर आपको हीट सिंक लगाना बहुत ज़रूरी है। तो आइए देखते हैं इसका साउंड Demo किस तरीके से काम करता है।
दिल लगा लिया मैंने तुमसे प्यार करके, तुमसे प्यार करके बरसों यूँ किसी ने तेरा रास्ता नहीं देखा होगा।
है भरी भरी और तुम मुस्कुराने मेरे दिल में है अरमान कई कई। बहते बहते इस मंजर में जम जाए।
जाने वो कौन सा देश जहाँ तुम चले गए।
Bad habits lead to late nights ending alone. Conversations with a stranger.
तो फ्रेंड्स, एक ये नए तरह का प्रोडक्ट मैंने आपके लिए रिव्यू किया और उम्मीद करता हूँ कि ये रिव्यू आपको पसंद आया होगा। इसी के साथ अगले वीडियो तक के लिए okay, tata and bye friends.